वेल्कम तु बालगोईदम लेर्निग एड़ तुड़े अवर सब्जेक्ट इस इंग्लिश किल्ड बुक, ग्रामर बुक टेक आउट पेज नमबर नाइ सबसे पहले नाइन में हम आज इसका डेफिनिशन जानेंगे सिंगुलर अन प्लूरल singular means one singular refers to only one person, place or thing singular का मतलब बता कोई भी एक चीज़ों उसे singular बोलते हैं or plural, plural means two or more than two plural refers to more than one person, place or thing यानि की कोई भी एक चीज़ से जादा हो, जैसे की 2 bees, 2 keys, 2 stars और 2 flowers उसे बोलते हैं plural, so you have to तेक आउट पेज नमबर टन सबसे पहले हम लिखेंगे किसकी पिक्चर है फैन सो विवल राइट एफ ए एन फैन अब दो फैन हैं तो यह प्लूरल हो गया फैन का तो हम लिखेंगे एफ ए एन एस फैन नाव जी ओ ए टी गोट दो गोट हैं तो यह प्लूरल हो गया तो जी ओ ए टी एस गोट अब यस एक बनाना है तो यह सिंगुलर है बेड नन, न न ए बनाना ना B-A-N-A-N-A-S Bananas Then B-A-G-Bag B-A-G-S Bags B-O-K Book अब दो books हैं तो यह होगया plural B-O-K-S Books Now B-E-B और यह होगा B-E-E-S Bees Now P-I-G Pig A-B-O-G-A-P-I-G-S P-E-N-C-I-L Pencil A-B-O-G-A-N-C-I-L-S Pencils Now is C-A-N-D-L-E Candle एक से ज्यादा हो तो क्या होगा C-A-N-D-L-E-S Candle So अगीन आई रिपीट Fan Fans Goats Goats Banana Bananas Bag Bag इस तरह से आपको Page No. 10 C-W में करना है Thank you